नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बीए सेकेंड ईयर के 3rd semester में आपका जो सब्जेक्ट है हिंदी, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा जो कि बीए एग्जाम में काम करेगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको लघु उत्तरीय प्रश्न व दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिएगा ताकि आपको दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में पता चल सके। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सबसे पहले लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, हिंदी कहानी के विकास में प्रेमचंद के योगदान का उल्लेख कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी कहानी के विकास में जो प्रेमचंद का योगदान है, यहाँ पे आपको हिंदी कहानी के विकास में प्रेमचंद के योगदान का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, आलोचना से आप क्या समझते हैं, समीक्षा का अर्थ समझाइए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि आलोचना से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले आलोचना के बारे में बताना है कि आलोचना क्या होता है, उसके बाद आगे आपको समीक्षा का अर्थ बताना है कि समीक्षा का अर्थ क्या होता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी कहानी के क्षेत्र में प्रसाद जी के योगदान की चर्चा कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है हिंदी कहानी के क्षेत्र में जो प्रसाद जी का योगदान है, यहाँ पे आपको प्रसाद जी के योगदान की चर्चा करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, आत्मकथा से आप क्या समझते हैं। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि आत्मकथा से आप क्या समझते हैं। चौथे क्वेश्चन के अंदर आपको आत्मकथा के बारे में बताना है, यानी कि आत्मकथा की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, रिपोर्ताज किसे कहते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है रिपोर्ताज किसे कहते हैं, यहाँ पे आपको रिपोर्ताज के बारे में बताना है कि रिपोर्ताज किसे कहते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, रेखा चित्र और जीवनी में अंतर स्पष्ट कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है रेखा चित्र और जीवनी में क्या अंतर होता है, यहाँ पे आपको रेखा चित्र और जीवनी में अंतर स्पष्ट करना है, यानी कि रेखा चित्र और जीवनी में क्या अंतर है, यहाँ पे आपको अंतर बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लक्ष्मीबाई स्वतंत्रता की देवी की सच्ची साधिका थी, इस कथन को संक्षेप में स्पष्ट कीजिए। यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि जो लक्ष्मीबाई है, लक्ष्मीबाई स्वतंत्रता की देवी की सच्ची साधिका थी, इस कथन को संक्षेप में स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कहानी के क्षेत्र में जैनेन्द्र जी का स्थान निर्धारित कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो जैनेन्द्र जी हैं, यहाँ पे आपको कहानी के क्षेत्र में जैनेन्द्र जी का स्थान निर्धारित करना है।
अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, फणीश्वर नाथ रेणु एक आंचलिक कथाकार हैं, स्पष्ट कीजिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो फणीश्वर नाथ रेणु हैं, यहाँ पे आपको बताना है कि फणीश्वर नाथ रेणु एक आंचलिक कथाकार हैं, इसको आपको स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, चंद्रगुप्त के चरित्र की विशेषताएं बताइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो चंद्रगुप्त के चरित्र की विशेषता है, यहाँ पे आपको चंद्रगुप्त के चरित्र की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ध्रुव स्वामिनी का चरित्र चित्रण कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो ध्रुव स्वामिनी का चरित्र चित्रण है, यहाँ पे आपको ध्रुव स्वामिनी का चरित्र चित्रण करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, दीपदान एकांकी के कथानक की विशेषताएं बताइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो एकांकी है दीपदान, यहाँ पे आपको दीपदान एकांकी के कथानक की विशेषता बताना है, यानी कि जो कथा है, जो एकांकी है दीपदान, इसकी क्या विशेषता है, यहाँ पे आपको दीपदान एकांकी के कथानक की विशेषता बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, एकांकी कला के विकास में अस्क जी का योगदान बताइए। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि एकांकी कला के विकास में, यानी कि जो एकांकी की कला है इसके विकास में अस्क जी का क्या योगदान है, यहाँ पे आपको एकांकी कला के विकास में अस्क जी का योगदान बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का संक्षिप्त जीवन परिचय लिखिए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं, यहाँ पे आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र का संक्षिप्त जीवन परिचय लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, निबंध रचना में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का स्थान निर्धारित कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो निबंध रचना है, निबंध रचना में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का क्या स्थान है, यहाँ पे आपको निबंध रचना में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का स्थान निर्धारित करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, डॉक्टर विद्या निवास मिश्र का जीवन परिचय दीजिए। सोलहवां क्वेश्चन कह रहा है जो डॉक्टर विद्या निवास मिश्र हैं, इनका क्या जीवन परिचय है, यहाँ पे आपको डॉक्टर विद्या निवास मिश्र का जीवन परिचय देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोलहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अमृतलाल नागर का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है जो अमृतलाल नागर हैं, यहाँ पे आपको अमृतलाल नागर का संक्षिप्त जीवन परिचय देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका अठारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हरिशंकर परसाई की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। अठारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो हरिशंकर परसाई की भाषा शैली है, यहाँ पे आपको हरिशंकर परसाई की भाषा शैली पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका उन्नीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, डॉक्टर पद्म सिंह शर्मा के कृतित्व पर प्रकाश डालिए। उन्नीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो डॉक्टर पद्म सिंह शर्मा है, यहाँ पे आपको डॉक्टर पद्म सिंह शर्मा के कृतित्व पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न का बीसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, राहुल सांकृत्यायन का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। बीसवां क्वेश्चन कह रहा है जो राहुल सांकृत्यायन है, यहाँ पे आपको राहुल सांकृत्यायन का संक्षिप्त जीवन परिचय देना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके 20 क्वेश्चन होंगे जो कि आपके लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब दोस्तों आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, हिंदी नाट्य साहित्य के विकास पर एक निबंध लिखिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी नाट्य साहित्य है, यहाँ पे आपको हिंदी नाट्य साहित्य के विकास पर एक निबंध लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी उपन्यास के उद्भव और विकास पर अपना अभिमत व्यक्त कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी उपन्यास है, यहाँ पे आपको हिंदी उपन्यास के उद्भव और विकास पर अपना अभिमत व्यक्त करना है, यानी कि यहाँ पे आपको अपने विचारों को लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, कहानी कला की दृष्टि से जैनेन्द्र कुमार की कहानी पाजेब की विवेचना कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो कहानी है पाजेब, यहाँ पे आपको कहानी कला की दृष्टि से जैनेन्द्र कुमार की कहानी पाजेब की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, रोज के आधार पर अज्ञेय की कहानी कला पर प्रकाश डालिए। यहाँ पे दोस्तों जो कहानी है रोज यानी कि गैंग्रीन, यहाँ पे कह रहा है कि रोज यानी कि गैंग्रीन के आधार पर अज्ञेय की कहानी कला पर प्रकाश डालिए। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, कहानी के तत्वों के आधार पर तीसरी कसम कहानी की तात्विक विवेचना कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो तीसरी कसम कहानी है, यहाँ पे कह रहा है कि कहानी के तत्वों के आधार पर तीसरी कसम कहानी की तात्विक विवेचना कीजिए, यानी कि ये जो कहानी है तीसरी कसम, यहाँ पे आपको तीसरी कसम कहानी की तात्विक विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, ध्रुव स्वामिनी नाटक का नायक कौन है, उसके चरित्र की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो ध्रुव स्वामिनी नाटक है, यहाँ पे कह रहा है कि ध्रुव स्वामिनी नाटक का नायक कौन है, उसके चरित्र की विशेषताओं की विवेचना कीजिए। यानी कि जो ध्रुव स्वामिनी नाटक का नायक है, यहाँ पे आपको नायक के चरित्र की विशेषता बताना है, यानी कि ध्रुव स्वामिनी नाटक का जो भी नायक है उस नायक के चरित्र के बारे में आपको बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के तत्वों के आधार पर समीक्षा कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो एकांकी है लक्ष्मी का स्वागत, यहाँ पे कह रहा है कि लक्ष्मी का स्वागत एकांकी के तत्वों के आधार पर समीक्षा कीजिए, यानी कि ये जो एकांकी है इसके क्या करना है, एकांकी के तत्वों के आधार पर समीक्षा करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत वर्षों उन्नति कैसे हो सकती है, पाठ का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पे दोस्तों आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो पाठ है भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है, यहाँ पे कह रहा है कि इस पाठ का सारांश अपने शब्दों में लिखिए, यानी कि भारत वर्षोन्नति कैसे हो सकती है इसका सारांश आपको लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, डॉक्टर विद्या निवास मिश्र के ललित निबंध तुम चंदन हम पानी का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो डॉक्टर विद्या निवास मिश्र के ललित निबंध है तुम चंदन हम पानी, इसका सारांश आपको अपने शब्दों में लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कलम का सिपाही निबंध का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो निबंध है कलम का सिपाही, यहाँ पे आपको कलम का सिपाही निबंध का सारांश अपने शब्दों में लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, महादेवी वर्मा द्वारा लिखित रेखा चित्र गिलू का सारांश लिखिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो गिलू है यानी कि महादेवी वर्मा द्वारा लिखित जो रेखा चित्र गिलू है, यहाँ पे आपको रेखा चित्र गिलू का सारांश अपने शब्दों में लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा लिखित आत्मकथा जूठन का सारांश लिखिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा लिखित आत्मकथा जूठन है, यहाँ पे आपको जूठन का सारांश अपने शब्दों में लिखना है, यानी कि जूठन जो कथा है आत्मकथा है इसके बारे में आपको उसका सारांश लिखना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो कि आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दोनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन दोनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिला करके याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।